Welcome back to my YouTube channel जिसका नाम है jitendra Kumar itsupport। और आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने जो है यू, जो इस आपके कंप्यूटर में यूज़र्स बने होते हैं बहुत सारे, जैसे स्टैंडर्ड यूज़र्स होते हैं और एक आपका बिल्ट इन यूज़र होता है, जैसे जिसे बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेटर, जो कि आपके सिस्टम में होता है। जैसा कि आपको पता ही है कि एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट क्या होता है, अगर बहुत सारे लोगों को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि जैसे कि घर का एक मालिक होता है, जिस जैसे घर का मालिक होता है और किराएदार होते हैं, तो इसी तरीके से कंप्यूटर में भी यूज़र्स बने होते हैं। अगर आप लोकल यूज़र बनाते हैं तो उसमें एक एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र होता है। बाय डिफ़ॉल्ट अगर अपने कंप्यूटर में आप सिस्टम को सिस्टम में कोई विंडो इंस्टॉल करेंगे तो वो डिसेबल रहता है। आप जाइए कंप्यूटर में जाके वहाँ से उसको इनेबल भी कर सकते हैं। इनेबल करने के बाद जो राइट्स हैं, जैसे कि आपको पता है घर के मालिक के जैसे सारे राइट्स होते हैं कि घर में क्या चीज़ हमें लगानी है, क्या चीज़ हमें उसको रिनोवेट कराना है, तो उसका मेन जो आ, वो होता है, मतलब जितने भी अधिकार होते हैं, राइट्स होते हैं, वो सारे मेन मालिक को होते हैं, यानी कि उस घर के मालिक को होते हैं। और किराएदार जो होते हैं वो सिर्फ पेइंग होते हैं, मतलब कि उनको सिर्फ जो है रेंट पे वो रहते हैं, तो उनको वो ये डिसीजन नहीं ले सकते कि घर में क्या कराना है, क्योंकि वो उनके मालिक नहीं होते। इसी तरीके से कंप्यूटर में भी जब आप देखते हैं तो एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है वो एक मालिक होता है, सारे राइट्स और सारे प्रिविलेज जो है वो वही प्रोवाइड कराता है। तो इस तरीके से जब हम लोग अलग यूज़र्स बनाते हैं तो उनको बहुत सारी राइट्स नहीं रहती, जैसे कंप्यूटर को प्रोग्राम अनइंस्टॉल करने की राइट्स नहीं रहती, बहुत सारी राइट्स नहीं रहती हैं। तो इसलिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बहुत सारे यूज़र्स को जो है जो यूज़ करने लायक है उनको कुछ राइट्स चाहिए होती हैं, या मान लीजिए किसी को एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स चाहिए, तो उसमें क्या करते हैं कि हम उस यूज़र को उस ग्रुप के अंदर डाल देते हैं। तो इस पूरी वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम जो किसी भी स्टैंडर्ड यूज़र्स को जो आपके कंप्यूटर में लोकल बना हुआ है उसको कैसे एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप में डालेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम सीखते हैं कैसे हम उस अकाउंट को एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप में डाल के सारी प्रिविलेज ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के हुए।
तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने पीसी पर आ जाएंगे। पीसी पर आने के बाद मैं विंडो एल करूँगा और मैं आपको दिखाऊंगा मेरे कंप्यूटर के अंदर तीन यूज़र बने हुए हैं। तो अभी मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं अपने जो यूज़र है जी जी के we user जो हमारा नीचे है उससे लॉगिन करूँगा। ये अभी भी जो एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप का पार्ट नहीं है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या इसके एडवांटेज होते हैं कि जब एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप में नहीं रहता है यूज़र। तो जैसे ही आप यहाँ पे कमांड चलाएंगे F S dot C P L, आपके सामने जो है प्रोग्राम अनइंस्टॉल करने की लिस्ट आ जाएगी। तो जब भी आप किसी प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करने जाएंगे स्टैंडर्ड यूज़र से, तो जो है ये मना कर देगा, मना कर देगा। यहाँ पर आपसे जो है प्रिविलेज मांगेगा कि आप एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड बताइए, वरना फिर ये प्रोग्राम अनइंस्टॉल नहीं होगा। तो इस चीज़ को जो है मैनेज करने के लिए जो है हम जो अपने ग्रुप को, स्टैंडर्ड ग्रुप को है वो एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स देते हैं, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप में डालते हैं। कैसे डालते हैं आइए सीखते हैं। तो फिर से हम विंडो एल करेंगे और जाएंगे और सबसे पहले अपने जो मेन हमारा मालिक है यानी कि एडमिनिस्ट्रेटर है, वहाँ से हम लॉगिन करेंगे। जो मैं है उसको लॉगिन कर लेता हूँ।
जैसे मैं लॉगिन करूँगा फिर से मैं सेम कमांड चलाऊँगा appwiz dot C P L A double P W I Z dot C P L मैं यहाँ पे कमांड चलाऊँगा। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ एक यूज़र्स दिख रहे होंगे आपको। जब मैं यूज़र्स पे तो जितने मेरे यूज़र्स आएंगे वो दिखा देगा यहाँ पे कितने यूज़र्स मेरे बने हुए हैं। इस तरीके से मैं यहाँ पे ग्रुप्स भी होता है, तो ग्रुप्स के अंदर देखिए एक Administrators Group दिख रहा है। यहाँ पे आप राइट क्लिक करेंगे, ऐड ग्रुप पे जाएंगे, ऐड ग्रुप पे जाएंगे और यहाँ से देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा ऐड। जब ऐड पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जो है जो भी आपका वो यूज़र है उस यूज़र का नेम यहाँ पे हम अब इंसर्ट करेंगे। जैसे मैं नेम इंसर्ट करूँगा, चेक नेम्स करूँगा, कंप्यूटर ऑटोमेटिकली फाइंड आउट कर लेगा आपका यूज़र और यहाँ से ओके कर दीजिए। तो ये आपका जो नीचे अप्लाई करके ओके कर देंगे तो ये जो आपका यूज़र है वो Administrators Group के अंदर जुड़ जाएगा। और फिर आपको सारी राइट्स मिल जाएंगी। आप जो है प्रोग्राम का अनइंस्टॉल इंस्टॉल जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स होती है वो आपको भी हो जाएगी। तो इसको मैं कट कर देता हूँ और ये अप्लाई हो चुका है। मैं चेक करने के लिए मैं इसको विंडो एल करता हूँ और फिर उस यूज़र पे जाऊँगा जिस यूज़र पे जिस यूज़र को मैंने Administrators Group में डाला है। तो मैं देखिए जे के बी को जाता हूँ, यहाँ से साइन इन करता हूँ। अभी सक्सेसफुली पढ़ चुका है। ठीक है, सेम वही कमांड में टाइप करूँगा, A double P W I Z dot C P L, गलत सॉरी ये गलती हो गई है, A double P W I Z dot C P L. ये मैं कमांड जो है यहाँ पे टाइप करूँगा और एंटर प्रेस करूँगा। जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा अब मैं प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करने की कोशिश करता हूँ। देखिए Administrators Group में आ चुका है, इसको मैं कंटिन्यू करूँगा। हाँ, अभी भी ये राइट्स मांग रहा है, इसका मतलब क्या है कि कंप्यूटर को ये पॉलिसी इंप्लीमेंट करने के लिए रिस्टार्ट करना पड़ेगा। तो अभी मैं इसको रिस्टार्ट कर लेता हूँ कट करके। तो यहाँ से मैं क्लिक करूँगा और रिस्टार्ट पर एंटर प्रेस कर देता हूँ। अब मैं इसको रिस्टार्ट करूँगा। ठीक है, ये मैं कंप्यूटर रिस्टार्ट हो रहा है और मैं फिर अपने उसी यूज़र से लॉगिन करूँगा जिस यूज़र को मैंने Administrators Group में डाला है। और ये मेरा यूज़र लॉगिन हो गया। बाद में सेम वही कमांड टाइप करूँगा अनइंस्टॉल करने के लिए appwiz dot C P L, enter press करूँगा। अब देखिए मैं V L C media player को यहाँ से अनइंस्टॉल करता हूँ। अब ये अनइंस्टॉल कर देगा उसी यूज़र से। ठीक है, येस। देखिए इसने कोई मुझसे प्रिविलेज नहीं मांगा कि आप एडमिनिस्ट्रेटिव का पासवर्ड बताइए क्या बताइए, आराम से अनइंस्टॉल कर दे रहा है। यहाँ इंस्टॉल हो गया। तो इस तरीके से आप किसी भी यूज़र को Administrators Group के अंदर डाल सकते हैं।
ठीक है, फिनिश। तो मेरा ऑलरेडी सक्सेसफुली पड़ चुका है। फिर आप विंडो एल करके देख लीजिए, जो यूज़र मेरा एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप है वहाँ से जो है वो अनइंस्टॉल नहीं करेगा। देखिए मेरा एक और यूज़र है, ये मेरा एडमिनिस्ट्रेटिव का पार्ट, एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप का पार्ट नहीं है, यहाँ से अनइंस्टॉल नहीं होगा। आप एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं। मैंने देखिए थर्ड वाले यूज़र से लॉगिन किया और अब मैं सिंपली वही कमांड चलाऊँगा। अब देखिए मैं इंस्टॉल करूँगा, इस वाले यूज़र से नहीं होगा क्योंकि ये एडमिनिस्ट्रेटर का पार्ट नहीं है। देखिए मैं विनरार को अनइंस्टॉल करता हूँ पर ये अनइंस्टॉल नहीं हो रहा है, प्रिविलेज मांग रहा है। अगर मैं इसको भी एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप के अंदर डाल दूंगा तो ये भी, इसको भी राइट्स मिल जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.